कहते हैं इंसान का मानवतावादी दृष्टिकोण कई अच्छाइयों को जन्म देता है और इसका लाभ पूरे समाज को मिलता है। मानवतावादी इंसान समाज को सही दिशा देने में तो सहायक होता ही है, जबकि देखा जाए तो त्याग और परमार्थ से इंसान की मानवतावादी दृष्टिकोण मजबूत भी होता है। ऐसी ही मानवतावादी सोच और ईमानदारी से इंसानियत की निस्वार्थ सेवा में जुटे दिल्ली पुलिस में एसीपी राजबीर सिंह मलिक हमेशा अपने फर्ज को निभाने के साथ साथ समय मिलते ही सामाजिक कार्यों में भी बढ़ चढ़ कर भाग लेते हैं और समाज को अपने जीवन के अनुभवों को साझा करते हुए सही दिशा देने का काम करते हैं। आज भी उन्होंने JAGAT MAHAN न्यूज से बात करते हुए समाज को लोकतंत्र के महापर्व लोकसभा चुनाव में अपने मत का प्रयोग जरूर करने का संदेश दिया और यह भी बताने का काम किया कि उन्हें किस प्रकार का प्रतिनिधि चुनकर संसद में भेजना चाहिए।
नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं JAGAT MAHAN न्यूज और मैं हूँ आपके साथ तेजवीर सिंह। साथियों, JAGAT MAHAN न्यूज की टीम आपको अलग-अलग क्षेत्र की हस्तियों से रूबरू करवाती आई है। अभी लोकसभा चुनाव की सरगर्मियाँ चल रही हैं, तो ऐसे में हम अन्य क्षेत्र की हस्तियों से भी आपको रूबरू करवाते हैं, उनसे जानते हैं कि चुनाव में किस तरह के मुद्दे होने चाहिए और किस तरह के व्यक्तित्व को लोगों को वोट करना चाहिए। आज हमारे साथ मौजूद हैं राजबीर सिंह मलिक जी, जो कि एसीपी के पद पर कार्यरत हैं और काफ़ी सामाजिक कार्यों में भी इनकी रुचि बनी रहती है। राजबीर जी से हम जानते हैं कि वो क्या सोचते हैं आजकल के जो चुनावी माहौल में है, मतदाता को किस तरह के व्यक्ति को चुनना चाहिए और मतदाता को क्या इस चुनाव के दौरान वोट डालते हुए देखना चाहिए। राजबीर जी, सबसे पहले आपका स्वागत।
तेजवीर जी, आपका, आपके चैनल का और आपके दर्शकों का स्वागत भी है और मेरा सादर नमस्कार भी है।
जी जी, धन्यवाद। राजबीर जी, आजकल जिस प्रकार का चुनावी माहौल बना हुआ है, तो एक प्रबुद्ध व्यक्तित्व होने के नाते आप क्या कहेंगे आम जन को कि वो किस तरह का व्यक्तित्व चुने, अपना नेता चुने और किस तरह के मुद्दों को देखते हुए अपना वोट करे?
मैं तो तेजवीर जी पहले भी इस बात पे बड़ा आउटस्पोकन रहा हूँ, खुल के बोलना हूँ कि जनता को अपना नेता, अपना रिप्रेजेंटेटिव, जब नाम उसका प्रतिनिधि हो गया तो वो प्रतिनिधि ऐसा होना चाहिए कि हर दुख में, हर सुख में वो प्रतिनिधित्व दे। उस प्रतिनिधित्व का मतलब है, अगर आपके कोई समस्या है परिवार में, घर में, तो वो आपको खड़ा मिले, वो आगे मिले। उसका तात्पर्य ये नहीं है कि घर में कोई मौत होगी तो वहाँ जाके आके बैठा है या बैठ के उठ के आ गया, नहीं, उसकी इंटरनल भी बहुत सारी बातें होती हैं। बच्चा कोई जॉब पे है नहीं है, क्या मदद कर सकते हैं परिवार की, किस तरह तरह से कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं सोचने की। और जो प्रतिनिधि होना चाहिए, मैं आउटस्पोकन ये कह, नहीं कहता कि वो पढ़ा लिखा ही हो, उसके अंदर संवेदनशीलता बहुत ज़रूरी है। हृदय स्पर्शी आदमी होना बहुत ज़रूरी है। पढ़े लिखे से ज़्यादा मैं हृदय स्पर्शी और संवेदनशील आदमी को ज़्यादा पसंद करूँगा, भले ही वो अनपढ़ हो।
राजवीर जी, चुनाव के दौरान पुलिस जो है बिल्कुल आम जनता के साथ आत्मसात रहती है और हर परिस्थिति को समझते हुए काम करती है, लेकिन ज़्यादातर देखा गया है कि चुनाव के दौरान लोग जाति में, धर्म में, पैसे में और दूसरे प्रलोभनों में आ जाते हैं और उसके कारण किसी गलत व्यक्ति को चुनकर विधानसभा या संसद में भेज देते हैं, जिसका खामियाजा उन्हें पूरे पाँच साल भुगतना पड़ता है। तो ऐसे में लोगों के विवेक को आप किस प्रकार से देखते हैं और क्या कहना चाहेंगे?
मैं तो आपके इस चैनल के माध्यम से एक ही बात कहूँगा, जितने मेरे भाई बंधु इस चैनल से इस हमारे इंटरव्यू को देख रहे हैं, वो इस चीज़ को इस तरह से फैलाएँ कि कोई व्यक्ति बड़ा नहीं है, व्यक्ति बड़ा नहीं है बिल्कुल भी, चाहे वो कितना ही धनाढ्य है, चाहे वो कितना, अगर उसके अंदर संवेदनशीलता नहीं है और वो आपके दुख में शामिल होकर आपके दुख को बांटता नहीं है, तो वो प्रतिनिधि किसी भी तरह से आपका भला नहीं कर सकता। आज वो आपको वोट मांगने के लिए ज़रूर दिखा है, फिर पाँच साल आपको उसके द्वार पहुंचना पड़ेगा और वो आपको मिलेगा नहीं, आपसे रूडली बात करेगा, आपके बदतमीजी से बात करेगा और आपकी हर चीज़ में जो है नुक्ताचीनी निकालेगा। जबकि प्रतिनिधि का मतलब है प्रतिनिधि। अगर मैं आपका यहाँ पर रिप्रेजेंटेटिव हूँ, आपको किसी भी तरह की कोई दुख, परेशानी, कोई कष्ट किसी भी तरह का हो, मैं उसमें आपका प्रतिनिधित्व करूँगा, मैं आपके आगे आगे रहूँगा, मैं उस चीज़ का कष्ट को निवारण करने की पूर्ण कोशिश करूँगा।
लेकिन कुछ लोग जो अपने आप को प्रबुद्ध बोलते हैं, बुद्धिजीवी बोलते हैं, चर्चाएँ बहुत करते हैं, डिबेट्स बहुत करते हैं, लेकिन जब वोट डालने की बारी आती है तो वहाँ वोट प्रतिशत घट जाता है और वो लोग वोट डालने भी नहीं जाते हैं। ऐसे लोगों को क्या कहेंगे कि मतलब उन लोगों को निकलकर वोट डालना चाहिए?
मैं तो प्रबुद्ध के अलावा हर व्यक्ति से ये निवेदन करूँगा कि जो चुनाव है ये लोकतंत्र का पर्व है, एक त्योहार है। जैसे हम दिवाली मनाते हैं, जैसे हम होली मनाते हैं, जैसे हम ईद मनाते हैं, उसी तरह से हर वोटर को अपनी वोट डालनी चाहिए और वो इस अधिकार के लिए डालनी चाहिए कि मैं किस आदमी को चुन रहा हूँ। और वोट डालने से पहले एक ठंडे दिमाग से, क्या ये आदमी मेरे साथ कोई संकट आ गया तो मेरे साथ में खड़ा होगा या नहीं होगा, ये किस प्रवृत्ति का आदमी है, क्या ये संवेदनशील आदमी है, क्या इस आदमी के मन में दया है, क्या ये हृदयस्पर्शी आदमी है, क्या ये हमारी उसमें दुख में, तकलीफ में शामिल होता रहा है, या कोई पुराने टाइम में भी इसने हमारी दुख तकलीफ हमने इनको कोई बताई हो, इसने उसको निवारण करने की, दूर करने की कोई कोशिश की है या दूर किया है।